नूंह जिला प्रशासन की ओर से देश के प्रथम गृह मंत्री एवं देश के एकता के सूत्र में पिरोने वाले लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया है। इस अवसर पर रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया तथा युवाओं को राष्ट्रीय एकता व देश निर्माण में सक्रिय भागीदारी करने की शपथ दिलाई गई। लघु सचिवालय में आयोजित इस कार्यक्रम में अतिरिक्त उपायुक्त रेणु सौगन ने मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की है। अतिरिक्त उपायुक्त रेणु सौगन ने इस कार्यक्रम के दौरान कहा है कि लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने छोटे छोटे टुकड़ों में स्थित रियासतों को इकट्ठा कर देश को एकता के सूत्र में पिरोने का महत्वपूर्ण कार्य किया था। ऐसे महानायक सरदार वल्लभ भाई पटेल को सदियों तक उनके कार्यों व देश सेवा के लिए किए गए कार्यों के लिए याद किया जाएगा। हमारा देश लगभग 200 साल तक अंग्रेजों का गुलाम रहा। जब 15 अगस्त उन्नीस को अंग्रेजों से आजादी मिली, तब देश में पाँच रियासतें थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इन सभी रियासतों को अपनी सूझबूझ, लगन व अथक प्रयासों से एक सूत्र में बांधने का कार्य किया। हमें ऐसे महान पुरुषों को कभी भूलना नहीं चाहिए तथा देश सेवा में उन द्वारा किए गए कार्यों की प्रेरणा लेनी चाहिए। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और रोजाना देखते रहिएगा जिले की तमाम छोटी बड़ी खबरें।
रन फॉर यूनिटी आज पूरे देश में मनाया जा रहा है श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के जन्मदिन पर। तो नूह में भी हमने वो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाया है, जिसमें स्कूली बच्चों को और कोशिश करिए कि हर तबके के लोग आएँ और एक यूनाइटेड मैसेज दें समाज में। ये मेरे सेक्रेटेरिएट से स्टार्ट करा है और मेरे सेक्रेटेरिएट के बाहर जो हाईवे है वहाँ से टी पॉइंट से घूम कर और वापस मेरे सेक्रेटेरिएट में ही एंड बिल्कुल अब जैसे बच्चे आ जाते हैं और हम इनाम भी देंगे बच्चों को।